हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल उप्चारनुसकी में हम उप्चारनुसकी चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुरना चाहते हैं तो आप उप्चारनुसकी चैनल को सबस्क्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें दीपावली 2020, 14 या 15 नौवंबर जाने सही दिथी, लक्षमी पूजन मुहरत वा लक्षमी गणेश पूजन विधी हैं दीपावली का त्योहर कार्थिक मास के अमावस्य तिथी को मनाया जाता है, इस दिन मा लक्षमी और गणेश जी का पूजन करने की माननेता है, आम तोर पर या 5 दिनों का होता है, लेकिन इस बार 5 दिवसी दीपों का यह पर्व 5 दिन के बजाए 4 दिन का ही होगा, छोटी दि दिवाली के ठीक एक दिन पहले यानि की 13 नौंबर की रहेगी, तिथियों में उतार चराव के कारण लोगों में इस बात को लेकर असमंजस की इस्तिती बनी हुई है कि दिवाली किस दिन मनाई जाएगी, आज इस वीडियो में हम आपको दिपावली की सही दिती, लक्षमी पूजन का शुब मूरत होगा, शाम 5 बचकर 28 मिनट से, शाम 7 बचकर 24 मिनट तक, प्रदोशकाल का समय होगा, शाम 5 बचकर 28 मिनट से, शाम 8 बचकर 7 मिनट तक, रशबकाल का समय होगा, शाम 5 बचकर 28 मिनट से, 7 बचकर 24 मिनट तक, अमावस्या तिती प्रारंब होगी, 14 न दिवाली के दिन महानिशीतकाल में माताकाली का पूजन किया जाता है महानिशीतकाल पूजा का शुब मुहरत होगा रातरी 11.55 मिनट से पूजा की कुलवधी 35 मिनट की होगी दिवाली लक्षमी पूजन विधी शास्त्रों के नुसार दिवाली पर लक्षमी पूजन बहुत ह विशेश होता है और जिस दिन अमावस्यतिति होती है उसी दिन दिवाली मनाई जाती है अमावस्यतिति पर संध्याकाल और रात्री शुप मुरत में मालक्षमी भगवान गणिजी की पूजा अराधना की जाती है संध्याकाल के समय घर के पूजा इस्थल पर चौकी पर लक् पूजा में खील, बताशे, पंचमेवा, गुड, फल, फूल, मिठाई, कमल का फूल वा मालक्ष्मी जी को प्रे कौडियां अर्पित करें। अब मातालक्ष्मी के मंत्रों का जाप और श्री सूप्त का पाठ करें। दिवाली पर मालक्ष्मी पूजन के बाद तिजोरी और भईखातों की पूजा करें।